बहुजन समाज पार्टी के सभी छह विधायक Congress में शामिल हो गए हैं। Rajasthan में Congress सरकार अब बहुमत से छह ज़्यादा विधायकों के साथ सरकार में है। हमारे साथ हैं बहुजन समाज पार्टी के विधायक जिनसे बातचीत करते हैं। तो आपका नाम क्या है?
जोगिंदर सिंह अवाना नदबई से विधायक।
जोगिंदर जी, क्या ज, ऐसी ज़रूरत पड़ी कि रात को साढ़े दस से ग्यारह बजे आप शामिल हुए Congress में?
अब देखिए, बातचीत तो चल रही थी कुछ दिनों से, समय रात का था, निश्चित तौर पे आप ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल स्वाभाविक है। और हम लोगों की आदरणीय मुख्यमंत्री श्री ashok gehlot साहब से बातचीत हुई और बातचीत होने के बाद में हम सब साथियों ने निर्णय लिया और पार्टी को हमने ज्वाइन किया।
ये हर बार जो है बहुजन समाज पार्टी छह विधायक लेके आती है और ashok gehlot शामिल कर लेते हैं Congress में।
आप देखिए, ये परिस्थितियाँ अलग-अलग हैं।
नहीं, छह का आंकड़ा हो सकता है।
मैं समझता हूँ कि इस बार जो परिस्थितियाँ हैं वो थोड़ी सी अलग हैं। एक तरफ हम लोग Congress पार्टी को समर्थन दे रहे थे, वहीं दूसरी तरफ हम Congress के खिलाफ लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे। तो हमारे क्षेत्र में जब हम जाते थे तो तरह-तरह की चर्चाएँ होती थी। आगामी जो पंचायत के चुनाव हैं, जो निकाय के चुनाव हैं, ये एक बड़ा मुद्दा था, एक बड़ी चुनौती हमारे सामने थी, जिसको लेकर हमने बहुत गंभीरता से पार्टी का जो नेतृत्व है उस सबसे बात की हमने। और हमने कहा कि आदरणीय बहन जी को आप बताओ, हमारे लोगों की बड़ी ख़राब परिस्थिति हो गई कि एक तरफ हम Congress के साथ हैं, सारे Congress पार्टी हमारे काम कर रही है, सब चीज़ें कर रही है, वहीं हम दूसरी तरफ उन्हीं के खिलाफ हमें लड़ना पड़ेगा, तो इस पर आप ज़रूर कोई ना कोई निर्णय करो। लेकिन उस पर कोई ठोस निर्णय नहीं हो पाया, कोई जवाब उधर से नहीं आ पाया। फिर हम लोगों ने ये निर्णय लिया और Congress पार्टी को ज्वाइन किया।
आपका नाम क्या है?
डिटो दीपचंद खैरिया।
आप ये बताइए दीपचंद जी, जो बहन मायावती हैं वो क्या, उनको क्या लगा होगा कि, कि कैसे कैसे पार्टी जिता के लेके आते हूँ, छह विधायक और सभी चले जाते हैं Congress
मायावती जी का तो हमेशा सम्मान रखेंगे, क्योंकि विचारधारा है हमारी और उनकी एक है, कोई अंतर नहीं है, इसलिए सम्मान के योग्य है। वो भी बीजेपी के जम कर के खिलाफ है, हम भी एक एक आदमी के खिलाफ है।
में? शामिल हुए बिना भी समर्थन दे रहे थे, अचानक शामिल होने की क्या जरूरत पड़ी?
वो मैं बताता हूँ, ये डिटो है, मेरे जो जो कह दिया वो वो मान लो, एक ही बात है।
ये बताइए कि जो बहुजन समाज पार्टी का कहा जाता है कि अपना एक वोट बैंक होता है, उस वोट बैंक के सहारे कैंडिडेट जीतते हैं, वो जीतने के बाद Congress में शामिल होना क्या ये छल नहीं है?
नहीं, छल वगैरह नहीं है। कारण पूछ लो, आम जनता की राय सर्वोपरि होती है। वोट जो कहता है उसको मानना भी पड़ता है। वोटों की इच्छाएँ हैं। आज हर आदमी जागरूक है, हर आदमी ये चाहता है कि मेरे क्षेत्र में ये, मेरा गांव में ये काम होने चाहिए। वो ये जो इनको उनकी ललक ये भी है कि राज्य में अगर ये पार्टी में शामिल रहेंगे तो शायद ज़्यादा काम हो, ये हो सकता है ये। इसलिए हर आदमी ये कहता है कि भाई ये समय ऐसा है और आप देख रहे हो कि देश की परिस्थितियाँ क्या हो रही हैं, झूठे वायदे किए जा रहे हैं, झूठ बोली जा रही है, और सत्तर साल को नकार के पाँच साल में क्या किया है उनको कोई गुणगान नहीं बता रहे।
मंत्री बनने की इच्छा है?
नहीं, मंत्री वगैरह बनाए, कोई बनाए या कहीं ये बात इच्छा तो जाने कौन क्या पाल के रखता है। <laughs> हाँ, ये है ना पार्टी जो
कुछ बनने की, मंत्री बनने की कहा जा रहा है, कुछ पद मिल सकता है।
अब देखिए, वो पार्टी का निर्णय है, माननीय मुख्यमंत्री जी का निर्णय है, माननीय सचिन पायलट साहब का निर्णय है, Congress के संगठन का निर्णय है, लेकिन हम लोग हम लोग कोई ऐसी कंडीशन पे नहीं आए।
इच्छा है आप लोगों की?
वो पार्टी जो करेगी वो उसका निर्णय है, अपना पार्टी का सम्मान है और पार्टी के सच्चे सिपाही के रूप में हम लोग कार्य करेंगे।
आपको क्या लगता है कि ये, ये सही निर्णय है?
बहुत बहुत अच्छा निर्णय है सर। इससे कार्यकर्ताओं का मान सम्मान मिलेगा और क्षेत्र में विकास होगा।
तो ये इस तरह से आप बहुजन समाज पार्टी के जो विधायक थे अब Congress के विधायक बन चुके हैं। आ, पिछली बार भी 2010 में भी छह विधायक जीत के आए थे और सभी के सभी Congress में शामिल हो गए थे। फिर एक बार इतिहास दोहराया गया है Rajasthan में और ये बहुजन समाज पार्टी के विधायक जो हैं अब Congress के विधायक बन चुके हैं और कहा जा रहा है कि इनमें से कई मंत्री, राज्य मंत्री या संसदीय सचिव बन सकते हैं। कैमरामैन संदीप के साथ शरद कुमार, jaipur.